हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे MS Excel में किस तरह से हम एक बिल जनरेट कर सकते हैं। यानी कि हमारे पास कुछ ऑलरेडी डेटा है, उसके अकॉर्डिंग हमें उसमें आगे का डेटा फीड करना है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ मेरे पास एक बिल जैसा बना हुआ है, मैंने यहाँ कोर्सेज का लिया है, उसके सामने ड्यूरेशन और फीस लिखी हुई है। तो जैसे ही आप यहाँ से कोर्स को सेलेक्ट करेंगे, कोर्स को सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ से उसका ड्यूरेशन और फीस चेंज हो गया और नीचे आप देखेंगे इसमें टोटल भी चेंज हो रहा है। तो फिर से एक बार देखिए, जैसे यहाँ C++ लिखा हुआ है, अभी मैं आपको चेंज करके मैंने यहाँ किया टैली, और आप देखिए इसका ड्यूरेशन मंथ हो गया 4 मंथ्स और आप देखेंगे यहाँ फीस हो गई 10,000। तो इस तरीके से हम यहाँ चेंज कैसे करते हैं। यहाँ मैंने if condition का यूज किया हुआ है, यानी कि हम यहाँ multiple if condition को यूज कर रहे हैं। चलिए आइए देखते हैं कि हम ये किस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पे पहले एक मैं बिल के शेप में यहाँ एक ब्लॉक बनाती हूँ। तो उसके लिए ये देखिए, क्योंकि मेरी शीट आप देखेंगे इधर एक बार फिर से देख लीजिए, यहाँ मैंने कॉलम यूज किए हैं 1 2 3 4। तो मैंने यहाँ 4 कॉलम यूज किए हैं, तो हम यहाँ पर 4 कॉलम लेने वाले हैं। तो यहाँ हम देखिए 4 कॉलम को यूज कर रहे हैं अभी। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ से देखिए ऊपर लिखा हुआ है मर्ज एंड सेंटर, इस पे क्लिक कर देंगे, टेक्स्ट रैप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ मुझे जो भी टेक्स्ट देना है, हेडिंग वगैरह देनी है, यहाँ से हम टाइप कर लेंगे। मैंने लिखा यहाँ NCEC Institute Science and Technology. देखिए अभी यहाँ कुछ हाइड हो रहा है, तो इसकी विड्थ हम थोड़ा सा चेंज कर लेना है। अब यहाँ विड्थ इसकी कंप्लीट हो गई है। आप फॉन्ट साइज वगैरह, फॉन्ट स्टाइल अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मेरे को सेकंड लाइन में नेम और डेट, एड्रेस वगैरह चाहिए। मैंने फिर से सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करके मर्ज किया और यहाँ से मैंने अलाइन सेंटर दे दिया इसको। यहाँ देखिए आप अपने अकॉर्डिंग इसे डिजाइन कर सकते हैं।
ओके, इसके बाद जैसे मुझे यहाँ हेडिंग देनी है सीरियल नंबर, कोर्स, ठीक, ड्यूरेशन। अब देखिए ड्यूरेशन पूरा नहीं आ पा रहा तो हम थोड़ा सा सेल के बीच चेंज कर दे रहे हैं। एक बार देख लीजिए, मैंने यहाँ दिया हुआ है ड्यूरेशन और उसके बाद फीस। ओके, यहाँ से आपको जितना भी बड़ा bill banana है आप सेलेक्ट करेंगे और मैंने यहाँ इसको बॉर्डर दे रही हूँ। फॉर्मेट सेल पर जाएंगे, फॉर्मेट सेल के बाद हम ये जा रहे हैं बॉर्डर पर। लाइन स्टाइल आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, भाई आपको किस तरह का लाइन देना है। इसके बाद यहाँ से लाइन का कलर जो भी आप देना चाहें। बॉर्डर आउटसाइड से बनाना है, इनसाइड बनाना है तो इनसाइड भी सेलेक्ट करेंगे। Then हम फिल पर जा रहे हैं। अब आप बैकग्राउंड में जो भी कलर देना चाहते हैं आप यहाँ से कलर दे देंगे। Then okay करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह की शेप आ चुकी है। नीचे मुझे फीस वाले में टोटल देना है, मैंने यहाँ सेलेक्ट किया और एक बार वापस हम मर्ज कर रहे हैं। अलाइनमेंट मैंने यहाँ दे दिया राइट क्योंकि मुझे टोटल लिखना है। डन। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम सबसे पहले ये जो हमारे पास हमने कुछ सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं, इन सारे सब्जेक्ट्स को हमें लाना है यहाँ। तो इसके लिए देखिए हम यहाँ यूज करने वाले हैं Data Validation. तो Data Validation हम कैसे लगाएंगे एक बार देख लीजिए। मुझे सारे सब्जेक्ट की लिस्ट यहाँ चाहिए, तो इसके लिए हम सबसे पहले जा रहे हैं यहाँ डेटा में। यहाँ से हम Data Validation पर जाएंगे। Data Validation में अलाउ में आप देखेंगे कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, होल नंबर है, डेसिमल है, लिस्ट है, डेट है। तो यहाँ से हम सेलेक्ट करें लिस्ट वाला ऑप्शन। अब वो सोर्स के लिए, अब भाई हमारा सोर्स यहाँ से यहाँ तक हमने सोर्स को सेलेक्ट किया। आपके पास जितनी लंबी लिस्ट है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ मैंने कुल 4-5 ही लिखे हुए हैं, यानी टोटल मैंने यहाँ 7 आइटम लिखे हुए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ डेटा चेंज कर सकते हैं। उसके बाद मैंने किया ओके। देखिए उसके बाद मुझे यहाँ से क्या करना है, यहाँ तक ड्रैग कर देना है। सिंपल हमने ड्रैग कर दिया। अब आप इसे क्लिक करके देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास लिस्ट शो हो रही है। ओके, अब मुझे यहाँ ड्यूरेशन वाला ऑप्शन देना है कि भाई मैं यहाँ ड्यूरेशन कैसे दूँ कि मेरे पास यदि यहाँ पे सब्जेक्ट PGDCA है तो उसका 1 ईयर है, DCA का 1 ईयर है, टैली हमारा 4 मंथ्स में कंप्लीट हो जाएगा, C, C++, core Java या पाइथन बेसिक जो भी आपके सब्जेक्ट हैं आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग यहाँ ड्यूरेशन टाइम वगैरह दे सकते हैं। चलिए अब हम इसके लिए लगाने जा रहे हैं if condition, यानी multiple if condition हम किस तरीके से लगाएंगे आप ये देखते रहें। देखिए सबसे पहले हम इक्वल का साइन लगाना है। इक्वल का साइन के बाद हम लिख रहे हैं if bracket start, cell का एड्रेस दे रहे हैं हम इसका, यानी कि अभी हमारे पास है I7, okay, equal किसके इक्वल चाहिए मुझे भाई, इसके इक्वल चाहिए और मुझे सेल एड्रेस ये फिक्स करना है, तो मैं यहाँ फंक्शन की यूज कर रही हूँ F4 comma. अब आप डबल इन्वर्टेड में जो भी आपका ड्यूरेशन है आप यहाँ ड्यूरेशन दे देंगे। जैसे मैंने यहाँ लिखा है 1 ईयर, तो मैंने यहाँ टाइप कर दिया 1 ईयर, इसके बाद कॉमा, अगेन if, फिर सेल एड्रेस हमारा I7 equal है, किसके इक्वल है ये, अब ये है, और यहाँ से हम फिर से इसे एड्रेस फिक्स कर रहे हैं। हमने शिफ्ट के फंक्शन की को यूज कर रहे हैं F4 comma, double inverted में हम फिर से लिख देंगे 1 ईयर, क्योंकि हमें चाहिए यहाँ 1 year, okay, again comma, फिर हम यूज कर रहे हैं फिर से एक बार इफ, फिर ब्रैकेट स्टार्ट, फिर सेल एड्रेस I7 equal, अभी हमें इक्वल शो कराना है इसके, तो फिर से एक बार फंक्शन की के साथ हम सेल एड्रेस फिक्स कर रहे हैं, कॉमा डबल इन्वर्टेड में, अब इसका ड्यूरेशन है 4 मंथ, कॉमा, अगेन if, फिर से हमने ब्रैकेट स्टार्ट किया, सेल एड्रेस I7 दे रहे हैं, इक्वल कर रहे हैं। अब फिर हम इसके बाद C का दे रहे हैं एड्रेस, यहाँ पे इसको सेल एड्रेस फिर से फिक्स कर रहे हैं, फिर कॉमा, फिर डबल इन्वर्टेड में अब इसका है 1 मंथ, तो यहाँ ड्यूरेशन दे रहे हैं हम 1 month, okay, comma, again if bracket I7 equal cell address मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहें ताकि आपको आने वाली वीडियो और भी मिलती रहेंगी। ओके, अब इसके बाद यदि यहाँ तक तो हमने सारी कंडीशन लगा ली, ट्रू होती है। अब लास्ट में एक कंडीशन फॉल्स वाली आती है तो उसके लिए हमें कॉमा लगाना है और डबल इन्वर्टेड में एक स्पेस देके डबल इन्वर्टेड को क्लोज करेंगे। अब जितने ब्रैकेट्स हमने ओपन किए हैं वन बाई वन सारे ब्रैकेट्स को हमें अब क्लोज करना है, then enter. अभी देखिए यहाँ 1 ईयर आ चुका है। अब आप सब्जेक्ट देखिए चेंज करेंगे, जैसे मैंने यहाँ C++ किया, यहाँ ड्यूरेशन चेंज हो गई। ओके, देखिए यहाँ 4 मंथ्स आ चुका है। ये इस तरीके से आप यहाँ पे आप आगे भी देखेंगे, किसी भी सेल में आप सब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ देखिए मुझे इसको ड्रैग करना है। ओके, अब फीस के लिए हमें फिर से एक बार if condition लगानी होगी, multiple if condition का यूज एक बार फिर से देखेंगे। चाहे तो आप इस फॉर्मूले को भी डायरेक्ट ड्रैग कर सकते हैं, ये मैंने यहाँ ड्रैग कर दिया, पर अब भी यहाँ कुछ भी नहीं आएगा। अब मुझे यहाँ मैंने formula ड्रैग तो किया है, पर आप देखेंगे formula आ चुका है, पर इसमें मुझे अभी सेल एड्रेस चेंज करना होगा। मैंने को आई का चाहिए और आप देख रहे हैं ऊपर formula बार में यहाँ J7 लिखा हुआ है, J7 मुझे J7 का नहीं चाहिए, मुझे चाहिए I7 का, तो आपको एक बार यहाँ चेंज करना होगा सभी में I7।
ओके, अब मुझे फीस भी चेंज करनी है, तो फीस चेंज करने के लिए मेरे को यहाँ पर अब स्ट्रिंग से न्यूमेरिकल में चेंज करने के लिए डबल इन्वर्टेड वाला साइन भी हटाना होगा और अब यहाँ आप फीस को टाइप कर देंगे, यानी 1 ईयर जो अभी आपने डबल इन्वर्टेड में लिखा हुआ है आप उसको हटाएंगे और यहाँ पर आपको सिंपल न्यूमेरिकल देना है। और कॉमा 0, लास्ट में 0 लिख देंगे हम। ओके, अब इस फॉर्मूले को हमें ड्रैग कर देना है। देखिए अब हमने formula ड्रैग किया, मुझे यहाँ टोटल भी चाहिए तो सिंपल हमें इक्वल का साइन लगाना है, सम लिखना है, ब्रैकेट, और यहाँ हम सेल का एड्रेस दे देंगे, कहाँ से कहाँ तक जोड़ना है, हमने सेल का एड्रेस दिया और then bracket close. देखिए यहाँ हमारे पास टोटल भी इसमें आ रहा है। ओके, देखिए एक बार यहाँ से हम सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, इसका यहाँ मंथ्स आ गया यानी ड्यूरेशन आ गया और then fees भी आ चुका है। क्लियर। यहाँ देखिए फॉर्मूले में थोड़ी सी गलती हो गई है, यहाँ मैंने डबल इन्वर्टेड नहीं हटाया।
एक बार formula वापस ट्रैक कर देंगे, क्लियर। ओके, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you everyone.